हेलो फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं काफ़ी अच्छा, काफ़ी बेहतर प्लान है। ये हमारे क्लाइंट है अनवर भाई लवाम से, ये उनका प्लान है। ये उसका थ्री डी है। इस तरफ भी दूसरे का घर है, ये इस तरफ भी और इस तरफ भी दूसरे का घर है। इस घर का फोटो फॉर्मेट व्यू है, जो फाइनल एलिवेशन व्यू आया, घर एकदम कॉपी इस तरह दिखेगा। इसका फाइनल एलिवेशन प्लान है। ये अनवर भाई का प्लान है लवाम से, ये उनका घर है। ठीक है, बनने के बाद घर ऐसा दिखेगा। घर का काम शुरू हो चुका है। अगर आपको प्लान बनवाना है तो दिए गए नंबर पर ज़रूर कॉन्टेक्ट करें, वीडियो को शेयर करें और हम यहाँ प्लान का डिस्कशन करेंगे। थ्री डी एलिवेशन अंदर से प्लान क्या है वो भी दिखाएंगे। पहले इसका जो आउटर व्यू है उसको क्लियर करेंगे, किस तरह से कितना फिट कितना इंच में बनाया गया वो चीज़ लेंगे। हाईलाइटेड चीज़ें बताते हैं। जी प्लस वन है, ग्राउंड में पार्किंग है, फर्स्ट फ्लोर गैलरी है और कलर कॉम्बिनेशन का काम है, वॉल लाइट है। यहाँ पर जो ग्लास का काम किया गया है, इनकी ज़मीन यहाँ थोड़ी बचेगी तो आप यहाँ पे फूल लगा सकते हैं, अच्छा दिखेगा। रैंप बना है जो पार्किंग तरफ और सेंटर से सीढ़ी बनेगी। सिंगल कॉलम है यहाँ पे डिज़ाइन के लिए। और चलिए आगे, इनका अगर बाउंड्री यहाँ से नहीं ज़मीन अगर बाउंड्री लेंगे तो यहाँ पर बाउंड्री वाल लगने से जगह सेफ हो जाएगी। ठीक है, बाउंड्री लेकिन ओवर हाइट होगी तो घर की खूबसूरती मार खाती है, ध्यान रखना। बाउंड्री वाल मैक्सिमम तीन साढ़े तीन फीट रखें। तो आते हैं प्लान की तरफ। प्लान की तरफ आने के बाद जो जैसे आते हैं तो यहाँ पर कार आएगी पार्किंग में। ये जो हिस्सा है वो पार्किंग है जो आप देख रहे हैं। पार्किंग का जो साइज़ है वो हम आपको क्लियर कर देते हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक जो पार्किंग है ये आपकी तेरह आठ है, ठीक है। और यहाँ से लेकर जो यहाँ तक ये पार्किंग है ये ये आपकी अठारह तीन है। क्लियर है। चलिए उसके बाद ऊपर में जो ये आप देख रहे हैं फॉल सीलिंग का काम है। काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन दिखाया गया फॉल सीलिंग में, जो हम यहाँ इसकी बात कर रहे हैं। देखिए ये हिस्सा, ये फॉल सीलिंग लाइट है, झूमर लगा लीजिए, सुंदर दिखेगा। फैन यूज सेंटर यूज कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने पर आते हैं तो ये चीज़ क्लियर है। सेंटर में डोर है, डोर का साइज पाँच फीट है, ये ढाई फीट विंडो है, ढाई फीट विंडो है। यहाँ से छोड़ के एक पैनल पकड़ा के सेंटर में डिवाइड कर लीजिएगा, ये काफ़ी बेहतर दिखेगा ये हिस्सा। ठीक है, दूसरी चीज़ हम आपको यहाँ पे क्लियर करना चाहेंगे कि इसके फोटो के द्वारा पहले कुछ समझाते हैं आपको। ठीक है, देखिए एक ये हो गया। दूसरा चीज़ क्या है कि यहाँ पर आने के बाद ये ये आपको डोर साफ दिख रहा है, यहाँ झूमर लगा हुआ और ये इस ये जो लटक है वो बीम की लटक है। क्लियर है। उसका जैसे हम लोग आते हैं यहाँ पर, ठीक है, इस हिस्से में ये आपको हम क्लियर करते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए इसको जितना जल्दी शॉर्ट हो। ये देख लीजिए, ये हिस्सा जो है ये बीम के बाद छत को आपको ये हिस्सा डेढ़ फीट निकालना है। और ये डिज़ाइन जो बना है ये ग्रुपिंग काटा गया है प्लास्टर में, देख लीजिए पाँच इंची है, ये भी पाँच इंची। यहाँ क्या होगा कि ये जो छत निकलेगा ये ईंट की चिनाई है और यहाँ भी ईंट की चिनाई है। ये पैनल आता है, एल्युमिनियम में मिलता है, स्टील में, बहुत सारे मेटल में बनता है। ये पैनल आपको तीन साढ़े तीन फीट में बना के लगा है, बहुत खूबसूरत दिखेगा। ये जो है ये होलो सेक्शन पाइप है, लोहा का पाइप आता है, इस पर कलर वुडन का चढ़ाना है।
ये आपको तीन इंच में बनता है, तीन इंच में बना लीजिए और इसका जो डिस्टेंस है वो पाँच पाँच इंच छोड़ के तीन इंच का बनाना है, जो क्लियर है। ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर है। उसमें फॉल सीलिंग का काम है नीचे में ये हिस्से पर। गैलरी आपको बैठने के लिए बनाई गई है सीढ़ी से, जैसे कोई गेस्ट आते हैं फ़र्स्ट फ्लोर पर ले जाना है, उनको इसी गैलरी में बैठाना है, तो ये भी व्यू काफ़ी अच्छा है। ठीक है, पॉइंट क्लियर है। उसके दूसरी चीज़ क्या देखना है कि किस हिस्से को कितना इस्तेमाल करना वो बता देते हैं, देख लीजिए। दूसरी चीज़ जो है बता दिए कि इसका साइज़ कितना निकलेगा। काम करवा रहे हैं किसी तरह की समस्या हो तो पहले आप वीडियो देख लीजिए, वहाँ पर लमसम चीज़ें क्लियर होती है। ठीक, ये देखिए, ये आपको ढाई फीट अंदर होगा यहाँ, ठीक है, ढाई फीट अंदर होगा, इस चीज़ का ध्यान रखना है। दूसरी जो चीज़ है ये कॉलम है, कॉलम पे कलर में काम किया गया है, ये जो है कलर में काम है। कल, कलर में ये आपको फ्लोर की हाइट साढ़े दस फीट रखी गई है, यानी यहाँ से लेकर जो बॉटम है वो साढ़े दस फीट के आसपास, दस फीट आसपास में साढ़े दस ही फीट है। इसमें क्या करना है कि ये कलर का जो डिज़ाइन है ये एक फीट दस इंच के बाद ये वाला जो डिज़ाइन है ये ये आपको छः इंच है, क्लियर है। उसी तरह जब दस के बाद छः छः इंच का पूरा पट्टी पैटर्न बना हुआ डिज़ाइन है, क्लियर है। सीढ़ी बाहर से है, एक गेस्ट रूम का जो डोर है, यानी ये पैनल आपका क्लियर हो चुका है, ठीक है। यहाँ भी सेंटर में दरवाज़ा पाँच फीट का है और दो विंडो डाली गई है, ठीक है। उसके दूसरी चीज़ क्या है वो हम आपको बता देते हैं, देख लीजिए। दूसरी चीज़ क्या है कि ये कुर्सी लेवल है, कुर्सी की हाइट के बाद ये जो सीढ़ी का ओपनर डिज़ाइन होगा वो कितना होगा वो बता देते हैं, देख लीजिए। कुर्सी की हाइट के बाद ये जो हिस्सा है ये आपको तीन फीट छः इंच, तीन फीट छः इंच के बाद यहाँ पर इसकी ओपनिंग होगी। जो इसका साइज है वो बताते हैं पाँच फीट चार इंच है, सेंटर से लाके ढाई फीट यहाँ पे बांट देना, ढाई फीट यहाँ पे बांट देना है, ठीक है। और पाँच फीट चार इंच सेंटर से इसको डिवाइड करके पुराना है, ठीक है। क्लियर हो गई चीज़ें। और यहाँ पर आपको दो इंच के आसपास ईंट की चिनाई से निकाल देना है और यहाँ पर लाके आर्च को ड्रॉ कर देना है। ईंट की चिनाई का ऑफसेट निकलेगा, ये वाला जो हिस्सा जो कोर निकलता है वो निकालना है, क्लियर है। चलिए, ये भी पैटर्न आपका क्लियर, ग्लास का काम किया गया। दूसरा है ये जो डिज़ाइन आप देख रहे हैं इसको प्लास्टर के टाइम में पहले कटिंग करना है। प्लास्टर के टाइम में इसका एज निकाल देना है एक इंच, उसके बाद इस पे जो कलर है वो कलर चढ़ाना है। कलर चढ़ा सकते हैं, टाइल्स मन है तो टाइल्स डाल सकते हैं, ये कलर भी ऐड कर सकते हैं, ये आप चढ़ा सकते हैं। उसके बाद वॉल लाइट का काम इसमें कराना है, क्लियर हो गया। उसके जो सीढ़ी घर यहाँ से इस छत से सीढ़ी घर में लाकर तीन पैटर्न यानी ग्रुप छोड़ना है, ये वाला हिस्सा यानी सीढ़ी घर का आपको हम बता देते हैं। और दूसरी चीज़ एक ध्यान में रखना, अभी आपको क्या ध्यान रखना है, काम जैसे शुरू होगा तो नीचे वाली बीम को 10 इंच एक्स्ट्रा निकालना, इस पे ईंट की चिनाई साइड से स्टार्ट हो जाएगी बीम के ऊपर में, ये ईंट की चिनाई पूरा ऊपर तक जाएगी। ये देखिए जो एज डिज़ाइन है खूबसूरती के लिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। सीढ़ी घर को जब सीढ़ी घर का टाइम है उसको बनाने के टाइम में आपको करना क्या है वो हम आपको बता देते हैं। देखिए यहाँ से इस हिस्से से ये दो फीट छोड़ना है पहले इससे बॉर्डर से, उसके बाद यहाँ लाना है एक फीट आठ इंच। उसके बाद इसमें जो ये प्लास्टर में भी और ब्रिक में भी तीन इंच का काट सकते हैं। ईंट का भी ऑफसेट हल्का निकाल के ईंट का ऑफसेट इसमें आपको ढाई से तीन इंच निकालना है ये वाले हिस्से को। उसके बाद ग्लास का काम करवाना है, ग्लास पैनल है। फिर उसके बाद यहाँ आते हैं, फिर इसकी दूरी एक फीट दो इंच, फिर वही सेम पैटर्न साइज़ है इसका। हाइट जो है इसकी वो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका सात फीट में बना हुआ। क्लियर हो गए? और वॉल लाइट है और यहाँ पर जो रेलिंग वाला है ग्लास, ये ब्रिक वर्क है और यहाँ पर पाइप है और ये ब्रिक वर्क और वॉल लाइट का काम कराएगा। काफ़ी सुंदर घर दिख रहा है, जगह को देखते हुए घर काफ़ी सुंदर है। देखिए जगह ज़्यादा नहीं है, घर बहुत सुंदर है ये। देखने में ही घर की खूबसूरती साफ़ समझ में आ रही है। उसका दूसरी चीज़ चलते हैं इसके ऊपर में कि इसका अंदर में क्या क्या है। क्लियर हो गया? अंदर में देख लीजिए, इस, इसका अंदर में जो है ये आपको पार्किंग है, एक Bedroom ये है, लिविंग हॉल है, ये एक Bedroom है और यहाँ पर एक बाथरूम है और एक अटैच बाथरूम है। वीडियो ज़्यादा लंबी ना उसके बाद आते हैं जैसे उसके बाद आने के बाद गैलरी में आते हैं, एक हॉल है, ऊपर दो Bedroom है, दो बाथरूम, एक किचन है। और यहाँ पर जो साइज़ है वो हम आपको बता चुके हैं पहले भी। ठीक है, काफ़ी बेहतर, काफ़ी अच्छा प्लान है। घर देखने में काफ़ी खूबसूरत है। आप जिस एंगल से भी देखिए फ्रंट व्यू काफ़ी खूबसूरत है, गैलरी का पैनल का डिज़ाइन ये सब बहुत अच्छा। आपको प्लान बनवाना ज़रूर कॉन्टेक्ट कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों में, बहुत अच्छा प्लान है, किसी के भी काम आएगा, देखने से आइडिया ग्रो होता है। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, thank you, धन्यवाद।